नमस्कार दोस्तों, सरकारी कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर, किया लॉकडाउन का उल्लंघन तो होगी सख्त कार्रवाई। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि Grah Mantralay ने लॉकडाउन के संबंध में रिवाइज्ड Guidelines यहाँ पर जारी कर दी हैं और आज इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि यदि कोई सरकारी कर्मचारी lockdown guidelines को फॉलो नहीं करता है या फिर किसी इस पीरियड के दौरान यानी महामारी के दौरान किसी भी सरकारी आदेश की पालना नहीं करता है तो उसके खिलाफ कौन से नियमों के तहत क्या कार्रवाई की जा सकती है, इसकी पूरी जानकारी आपको आज इस वीडियो में दी जाएगी। दोस्तों, वीडियो का मकसद सिर्फ आपको सरकारी नियमों के बारे में जानकारी देना है, ना कि किसी भी सरकारी कर्मचारी को डराना। लेकिन आप ये वीडियो जरूर देखें क्योंकि इस वीडियो में जो भी जानकारी आपको दी जाएगी वो लॉकडाउन के दौरान आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। तो वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, सबसे पहले जैसे कि आप एक बार देख सकते हैं, ये आपके सामने साफ लिखा हुआ है कि लॉकडाउन का उल्लंघन करने पर जुर्माने व दंड का प्रावधान। जी हाँ दोस्तों, ये Grah Mantralay की तरफ से 14 अप्रैल 2020 को जारी किए Guidelines का ही एक हिस्सा है। और यहाँ पर कहा गया है कि एक सरकारी कर्मचारी के खिलाफ या फिर किसी भी सरकारी विभाग के खिलाफ आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धारा 55, 56, 59 और 60, इसके अलावा IPC की धारा 188 यानी 118 के तहत सख्त कार्रवाई की जा सकती है। तो आगे आपको इन्हीं धाराओं के बारे में पूरी जानकारी यहाँ पर दी जाएगी कि कौन सी धारा के तहत क्या कार्रवाई की जा सकती है और क्या दंड यहाँ पर एक सरकारी कर्मचारी को दिया जा सकता है। दोस्तों, सबसे पहले जैसे कि सरकार ने फिलहाल आपदा प्रबंधन अधिनियम लागू किया हुआ है और इसके अलावा राष्ट्रीय सुरक्षा कानून भी इम्प्लीमेंट किया हुआ है। चर्चा कर लेते हैं आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की महत्वपूर्ण धाराएं जो कि सरकारी कर्मचारियों से जुड़ी हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर धारा 55 जो कि सरकार के विभागों द्वारा अपराध किए जाने से जुड़ी हुई है। तो यहाँ पर धारा 55(1 के अनुसार इस अधिनियम के अधीन कोई अपराध सरकार के किसी विभाग द्वारा किया गया है, वहाँ विभागाध्यक्ष ऐसे अपराध का दोषी समझा जाएगा और तदनुसार अपने विरुद्ध कार्रवाई की जाने और दंडित किए जाने का भागी होगा, जब तक कि वह यह साबित नहीं करा देता कि अपराध उसकी जानकारी के बिना किया गया था या उसने ऐसे अपराध के किए जाने का निवारण करने के लिए सब सम्यक तत्परता बरती थी। तो यहाँ पर यदि कोई सरकारी कर्मचारी के विभाग द्वारा गलती की जाती है या फिर नियमों का पालन नहीं किया जाता है तो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट को दोषी ठहराया जाएगा। और धारा 55(2 के अनुसार यदि उपधारा 1 में किसी बात के होते हुए भी जहां इस अधिनियम के अधीन कोई अपराध सरकार के किसी विभाग द्वारा किया गया है और यह साबित हो जाता है कि वह अपराध विभागाध्यक्ष से भिन्न किसी अन्य अधिकारी की सहमति या मौनानुकूलता से किया गया है या उस अपराध का किया जाना उसकी किसी उपेक्षा का कारण माना जा सकता है, वहाँ ऐसा अधिकारी उस अपराध का दोषी माना जाएगा और तदनुसार अपने विरुद्ध कार्रवाई किए जाने और दंडित किए जाने का भागी होगा। तो अब यहाँ पर आप साफ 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 देख सकते हैं कि आपदा प्रबंधन अधिनियम की धारा 55 के अनुसार यदि कोई सरकारी विभाग काम करने में फेल होता है तो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट को इसका दोषी माना जाएगा या फिर उसके नीचे जो भी अधिकारी है जिसने भी ऐसा काम किया उसको भी यहाँ पर दोषी माना जाएगा। तो ये एक बड़ी जानकारी यहाँ पर। और उसके बाद में धारा 56 यानी 56 के अनुसार अधिकारी की कर्तव्य पालना में असफलता या उसकी ओर से इस अधिनियम के उपबंधों के उल्लंघन के प्रति मौन अनुकूलता। इस धारा के अनुसार यदि कोई सरकारी कर्मचारी इस अधिनियम के जो नियम है उनको फॉलो नहीं करता है तो यहाँ पर उसके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाएगी। तो ऐसा कोई अधिकारी जिस पर इस अधिनियम द्वारा उसके अधीन कोई कर्तव्य अधिरोपित किया गया है और जो अपने पद के कर्तव्यों का पालन नहीं करेगा या करने से इनकार करेगा या स्वयं को उससे विमुख कर लेगा, तो जब तक कि उसने अपने से वरिष्ठ अधिकारी की अभिव्यक्ति लिखित अनुमति अभी प्राप्त नहीं कर ली हो या उसके पास ऐसा करने के लिए कोई अन्य विविध विधिपूर्ण कारण न हो, तो ऐसे कारावास से जिसकी अवधि एक वर्ष तक की हो सकती है या जुर्माने से दंडनीय होगा। यानी कि तो धारा छप्पन के अनुसार यदि कोई सरकारी कर्मचारी आपदा प्रबंधन अधिनियम के उपबंधों को फॉलो नहीं करता है और अपनी ड्यूटी करने से इनकार कर देता है तो उसको यहाँ पर कम से कम एक साल की सज़ा और साथ में जुर्माना भी लगाया जा सकता है। तो ये एक बड़ी अपडेट कि एक सरकारी कर्मचारी आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धाराओं को मानने से मना नहीं कर सकता। उसके बाद में धारा 59 यानी कि उनसठ, ये अभियोजन के लिए पूर्व मंजूरी, यानी कि यदि कोई सरकारी कर्मचारी के खिलाफ धारा 55 और 56 के तहत यदि दंडनीय अपराध साबित हो जाते हैं तो किस तरीके से यहाँ पर अभियोजन किया जाएगा। तो धारा 55 और धारा 56 के अधीन दंडनीय अपराधों के लिए कोई अभियोजन यथास्थिति केंद्रीय सरकार या, या राज्य सरकार या ऐसी सरकार द्वारा साधारण या विशेष आदेश द्वारा इस नियमित प्राधिकृत किसी अधिकारी की पूर्व मंजूरी, मंजूरी के बिना संस्थगित नहीं किया जाएगा। तो आइए अब चर्चा कर लेते हैं, यदि कोई सरकारी कर्मचारी आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत जो गाइडलाइंस इशू की गई हैं जैसे कि लॉकडाउन, उसको फॉलो नहीं करता है तो उसके खिलाफ IPC की कौन सी धाराओं के तहत क्या कार्रवाई यहाँ पर की जा सकती है। तो यहाँ पर IPC की धारा 188 के तहत यदि कोई सरकारी कर्मचारी आपदा प्रबंधन अधिनियम को फॉलो नहीं करता है तो उसके खिलाफ यहाँ पर सख्त कार्रवाई की जा सकती है और यहाँ पर कार्रवाई के रूप में उसे या तो कारावास या फिर दंड या फिर दोनों को ही लागू किया जा सकता है उसके खिलाफ। तो ये एक बड़ी अपडेट कि यदि कोई सरकारी कर्मचारी आपदा प्रबंधन अधिनियम में जारी किए गए आदेश, सरकारी आदेश या फिर कोई और गाइडलाइंस उनको फॉलो नहीं करता है तो उसके खिलाफ यहाँ पर आपदा प्रबंधन अधिनियम के साथ साथ IPC के तहत भी सख्त कार्रवाई की जा सकती है।